हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Political Guruji क्लासेस में। तो आज हम जो है नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट को स्टार्ट करने जा रहे हैं, जहां पे हम indian foreign policy को कवर करेंगे एमसीक्यूज के थ्रू। तो आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं M C Qs on India and its neighbouring countries के ऊपर जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं उनको डिस्कस करेंगे। इस प्रैक्टिस सेट में मैंने ट्वेंटी एमसीक्यूज को कवर किया, India's relation with its neighbouring country, जैसे India के रिलेशन विद पाकिस्तान, नेपाल, कौन कौन सी इंपॉर्टेंट ट्रीटीज हैं या फिर बॉर्डर एग्रीमेंट्स हैं। तो इन सभी चीज़ों को मैंने यहाँ पे ट्वेंटी एमसीक्यूज में कवर करने का प्रयास किया। तो नेक्स्ट इसी तरीके से हम जो है indian foreign policy को डिफरेंट वीडियोस में कवर करने वाले हैं, तो बने रहिए वीडियो के साथ। चलिए, तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि टारगेटेड स्टडी करवाई जा रही है आपको एमसीक्यूज के माध्यम से, आपके जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को इंक्लूड करना, साथ ही साथ और भी अदर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उस टॉपिक के रिलेटेड हो सकते हैं उसको वीडियो में कवर किया जा रहा है। तो इससे आपकी I hope तैयारी को काफी ज्यादा बूस्ट मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फर्स्ट एमसीक्यू के साथ। uh, आज का फर्स्ट एमसीक्यू है, which country shares the longest border with India? India के साथ कौन सी कंट्री जो है लॉन्गेस्ट बॉर्डर शेयर करती है? Option number A, option number A है चाइना, बी बांग्लादेश, सी पाकिस्तान या डी नेपाल। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? कौन सी कंट्री जो है लॉन्गेस्ट बॉर्डर India के साथ शेयर करती है? Right answer option number B जो है वो सही है। बांग्लादेश जो है वो क्या करती है, लॉन्गेस्ट बॉर्डर जो है India के साथ शेयर करती है। India और बांग्लादेश के बीच में जो बॉर्डर की लेंथ है वो है फोर थाउजेंड नाइंटी सिक्स किलोमीटर है और ये सबसे लॉन्गेस्ट बॉर्डर है। India और बांग्लादेश में एक एग्रीमेंट हुआ था दो हज़ार पंद्रह में, जिसको कहा जाता है लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट। यहाँ पे जो है पीसफुली जो है बॉर्डर जो डिस्प्यूट्स है उनको रिजॉल्व किया गया था, उनको सेटल किया गया था। Next question, question number second, the Indus water treaty. हाँ, इंपॉर्टेंट ट्रीटी है। The Indus water treaty is an agreement between India and which country? India और किस कंट्री के बीच में जो है इंडस वाटर ट्रीटी एग्रीमेंट हुआ था? Option number A Nepal, B Bangladesh, C Pakistan या डी भूटान। तो इनमें से क्या सही आंसर होगा? इंडस वाटर ट्रीटी किस कौन सी दो कंट्रीज के बीच में, India और दूसरी कौन सी कंट्री है? तो right answer is option number option number C जो है वो सही है।
इंडस वाटर ट्रीटी जो है वो India और पाकिस्तान में हुई थी और ये ट्रीटी कब साइन की गई थी? नाइनटीन सिक्सटी में की गई थी, जहां पे India सॉरी इंडस और उसकी जो फाइव ट्रिब्यूटरीज हैं जिसमें झेलम, चिनाब, सतलुज, रावी और ब्यास का जो वाटर है वो कैसे, किस तरीके से, किस रेशियो में India और पाकिस्तान में के बीच में डिवाइड होगा, कौन सी जो रिवर्स है जहाँ पे India का एक्सक्लूसिव राइट है और कुछ तीन जो इनमें से तीन रिवर्स में जो है India के एक्सक्लूसिव राइट है और तीन में पाकिस्तान के एक्सक्लूसिव राइट है। तो वो कौन कौन सी कंट्री है जो जो नॉर्दर्न साइड वाली है, ऊपर वाली, जिसमें कौन से आ गया, इंडस आ गया, उसके बाद झेलम आ गया और चिनाब आ गया, जहाँ पे पाकिस्तान के पास राइट है इनके वाटर यूसेज के। तो दूसरा जो अपने जो नीचे वाली है जिसमें रावी, सतलुज और ब्यास जो है, यहाँ पे इसके वाटर जो है राइट जो है इसको India को दिया गया है। तो ये एक, हालांकि जो India और पाकिस्तान के बीच में जो रिलेशन है हमेशा उनमें टेंस बना रहता है, लेकिन डिस्पाइट इसके बावजूद भी जो है ये एक most successful water sharing treaty है। Question number third, which Indian initiative focus on improving relation with South Eastern Asian country including Myanmar? India का कौन सा जो है इनिशिएटिव है जिससे क्या हो रहा है, India ने इंप्रूवमेंट की है किसके साथ, साउथ एशियन कंट्री के साथ अपने रिलेशंस को इंप्रूवमेंट करने, इंक्लूडिंग म्यांमार, जिसमें म्यांमार भी है। तो ये इनमें से कौन सा पॉलिसी है India की जिससे साउथ ईस्टर्न एशियन कंट्री के साथ रिलेशन बनाए गए, रिलेशन को इंप्रूव किया गया? Option number A Look East policy, B Act West policy, C neighbourhood first policy या डी एक्ट ईस्ट पॉलिसी। किस पॉलिसी के तहत जो है India South East Asian country के साथ रिलेशन बिल्ड किए जाते हैं? Right answer is option number D जो है वो सही है। एक्ट ईस्ट पॉलिसी जो है इसके माध्यम से क्या India और साउथ ईस्टर्न एशियन कंट्री के बीच में जो है, जिसमें इंक्लूड म्यांमार भी है, India रिलेशन जो है बिल्ड किए जाते हैं इन कंट्री के साथ। इस पॉलिसी के तहत ये लॉन्च हुई थी दो हज़ार चौदह एन डी ए गवर्नमेंट के द्वारा। यहाँ पे इसका एम था इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन, कल्चरल टाइज और स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप को इनहेंस करना with South East Asian nations. Myanmar भी एक की पार्टनर है, स्ट्रेटेजिक लोकेशन होने के कारण इसके साथ भी जो है और कल्चरल टाइज के कारण जो है इनको ये की पार्टनर है इस पॉलिसी के तहत। Next question number four, the Kalapani territory dispute involves India and which neighbouring neighbouring country? जो कालापानी टेरिटरी डिस्प्यूट है ये India और किस कंट्री के बीच में? Option number A China, B Nepal, C Bhutan या डी बांग्लादेश।
Kalapani territory disputes कौन सी दो कंट्रीज के बीच में है? ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही है, India और नेपाल के बीच में जो है कालापानी डिस्प्यूट है। यहाँ पे जो ये कालापानी रीजन जो है इसको बोथ India और नेपाल दोनों क्लेम करते हैं कि ये हमारा है, तो इस कारण जो है ये यहाँ पे डिस्प्यूट है। हालांकि देखो कि आप India और नेपाल के रिलेशन बहुत अच्छे हैं, लेकिन फिर भी कुछ ऐसी टेरिटरीज हैं जहाँ पे डिस्प्यूट्स हैं। तो ये हिस्टोरिकल मैप को लेकर जो है वो वो क्या यहाँ पे डिस्प्यूट है। ट्रीटी ऑफ सुगौली जो है इस कालापानी टेरिटरी को लेकर इम्पोर्टेंट है, तो ये एक ट्रीटी है, या याद रखिए इस टेरिटरी को लेकर इम्पोर्टेंट। तो कालापानी टेरिटरी डिस्प्यूट जो है ये India और नेपाल के बीच में है। Next question number five, which port in Iran is crucial for India's connectivity to Afghanistan and Central Asia? देखिए अगर पाकिस्तान को पाकिस्तान के साथ India के जो रिलेशंस हैं वो हमेशा टेंस बने रहते हैं, तो इन पाकिस्तान को बाईपास करने के लिए एक पोर्ट है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये पोर्ट जो है कौन सा पोर्ट है जो ईरान में पाया जाता है, जो India को सेंट्रल एशिया और अफगानिस्तान के साथ कनेक्ट करने में मदद करता है और क्रूशियल है India strategic point of view से। तो option number A Bandar Abbas, B Chabahar, C Bushehr या डी कोरम शहर कोरम शहर। तो राइट आंसर क्या होगा? Right answer is option number B जो है सही है। चबहार पोर्ट जो है वो इंपॉर्टेंट है टू कनेक्ट India विद जो Afghanistan and Central Asian countries bypassing Pakistan. ठीक, it's part of India's effort to enhance trade and connectivity. ये India की जो कनेक्टिविटी है वो सेंट्रल एशियन कंट्री के साथ बढ़ाने के लिए एक महत्वपूर्ण पोर्ट है चबहार पोर्ट। ये अक्सर एग्जाम्स में सॉरी न्यूज में भी बना रहता है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Question number six, which country did India sign the Ganga water treaty in nineteen ninety six? Nineteen ninety six में India किस कंट्री के साथ गंगा वाटर ट्रीटी साइन की थी? Option number A Nepal, B option number A Nepal, B Bangladesh, C Bhutan या डी पाकिस्तान। तो किस कंट्री के साथ India ने साइन की थी Ganga water treaty? Right answer is option number B जो है वो सही है, बांग्लादेश के साथ India गंगा वाटर ट्रीटी। अगर आपको मैप याद है और आपको फ्लो पता है कि जो गंगा रिवर है वो कौन सी कंट्री में जाकर उसके उस, उस वहां से पास होती है, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि राइट आंसर क्या है।
जो ट्रीटी इंश्योर the fair, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन हो, कैसे एक फेयर डिस्ट्रीब्यूशन हो गंगा का जो वाटर है ड्यूरिंग ड्राई सीजन, तो इसके लिए ये एक ट्रीटी साइन की गई थी। यहाँ पे कोलैबोरेटिव अप्रोच के द्वारा जो है वाटर को, वाटर रिसोर्सेज को शेयर किया गया था इंडिया एंड बांग्लादेश के बीच में। Next question, question number seven, which Indian initiatives aimed at enhancing connectivity and cooperation with Bangladesh, Bhutan and Nepal? कौन से इनिशिएटिव के माध्यम से जो connectivity between Bangladesh, Bhutan and Nepal के बीच में जो है वो इनहेंस करने का एक स्टेप लिया गया? Option number A BIMSTEC, B SAARC, C B B I N या डी एशियन। तो ये फुल फॉर्म में ही छिपा हुआ, तो I hope right answer आपको मिल चुका होगा। ये एक इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है बी बी I N, मतलब बांग्लादेश, भूटान, इंडिया और नेपाल। ये क्या है, एक कनेक्टिविटी इनहेंसमेंट प्रोग्राम है बिटवीन these countries. ठीक, ये इससे क्या ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी एंड ट्रेड और पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट को कॉन्टैक्ट को इनहेंस करना, ये इस इनिशिएटिव का फोकस है, एम है। Next question number eight, the Doklam stand off in two thousand seventeen was a border dispute between India and which country? जो डोकलाम इशू हुआ है इन टू थाउजेंड सेवनटीन में, देखिए ये जो मैं आपके लिए क्वेश्चन लेके आया हूँ, ये अक्सर एग्जाम में जो प्रीवियस आप देखोगे फोर फाइव ईयर्स के जो आप करंट अफेयर देखोगे उसमें जो है आप न्यूज उठा के देखो तो यहाँ पे न्यूज में ये बने रहे हैं कंसेप्ट। तो ये अक्सर इसी से जो एग्जामिनर के माइंड में भी ये क्वेश्चन जब फ्रेम करता है तो वो जो करंट है वो उसके माइंड में होता है, तो यहाँ से वो क्वेश्चन पिक करने का प्रयास करता है। तो डोकलाम स्टैंड जब टू थाउजेंड सेवनटीन में हुआ था वो क्या किस कंट्री के बीच में डिस्प्यूट है? Option number A Pakistan, B Nepal, C China, D Bhutan. तो राइट आंसर क्या है? Right answer option number C जो है वो सही है। इंडिया और चाइना के बीच में जो है ये एक बॉर्डर डिस्प्यूट है। ट्राई जंक्शन एरिया कहाँ पे, मतलब जहाँ पे तीनों कंट्रीज मिलती हैं, इंडिया, चाइना एंड भूटान, ठीक, तो वहां पे जो है ये एक स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंस है इंडिया के लिए। Next question number nine, which neighbouring country is part of India strategic neighbourhood first policy? India की जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है उसमें इनमें से कौन सी कंट्री जो है उसका पार्ट है and has a significant India diaspora, वहां पे बहुत से इंडियन ओरिजिन के लोग रहते हैं। Option number A Maldives, B Sri Lanka, C Bhutan या डी म्यांमार। राइट आंसर क्या होगा? Right answer option number B जो है वो सही है। इंडिया और श्रीलंका, सॉरी जो श्रीलंकन कंट्री है ये नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी में आती है।
एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। जो India neighbourhood emphasize relation with immediate, India की जो नेबरहुड पॉलिसी है वहां पे जो है India जो है अपने जो नेबरिंग कंट्रीज है, जिसमें कौन सा हो गया, पाकिस्तान हो गया, नेपाल हो गया, भूटान हो गया, श्रीलंका हो गया, बांग्लादेश हो गया, तो इनके साथ जो है अपने एक एक स्ट्रेटेजिक जो है अलायंस बनाकर अपने अपने जो बायलैटरल डायलॉग के माध्यम से जो है अपने जो नेबरहुड के साथ जो है बेहतर संबंध बनाना चाहता है। लेकिन वहां पे देखिए India के प्रयास के बावजूद भी जो है पाकिस्तान जो है हमेशा जो है मिलिटेंसी या टेररिज्म को सपोर्ट करता है। तो इस इससे India बहुत India को हमेशा मतलब एक एक, एक जो रिलेशंस है उनमें टेंस बनाए रखता है। तो श्रीलंका जो है ये क्रूशियल है स्ट्रेटेजिक लोकेशन India, अगर India को अपने Foreign policy को एनहांस करना तो उसको उसके आ, सबसे पहले जो है अपने पड़ोसियों के साथ संबंध अच्छे होने चाहिए। तो India इस तरफ बहुत से स्टेप्स उठा रहा है। Sri Lanka is a crucial due to strategic location in the Indian Indian Ocean में जो है उसकी लोकेशन के कारण क्या ये इंपॉर्टेंट है India के लिए, क्योंकि ये सी रूट जो है उसके लिए भी जो है श्रीलंकन जो है इंपॉर्टेंट है। जहाँ पे आप देखोगे हम्बनटोटा पोर्ट है जिसको चाइना एक्वायर कर रहा है, तो वो अगर चाइना को काउंटर करना है तो India को भी जो है ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट और अपनी जो जो रिलेशंस है अपने नेबरिंग कंट्रीज के साथ अच्छे बनाने होंगे। जैसे कल्चर, वहाँ पे जो है तमिल ओरिजिन के लोग रहते हैं, तो वहाँ पे जो जो कल्चरल टाई अप है वो भी ज्यादा है श्रीलंकन पीपल के साथ। Question number ten, what is the primary focus of India's policy towards Afghanistan? जो India की पॉलिसी है टुवर्ड्स अफगानिस्तान, उसका प्राइमरी फोकस क्या है? मिलिट्री इंटरवेंशन, वहां पे मिलिट्री इंटरवेंशन करना, या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, या सी पॉलिटिकल डोमिनेंस, या डी रिसोर्स एक्सट्रैक्शन। इनमें से क्या फोकस है India का towards Afghanistan? Right answer option number B जो है सही है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के ऊपर India अभी फोकस कर रहा है ना अफगानिस्तान। वहां पे बहुत सारे पोर्ट्स और जैसे रोड्स, डैम्स हो गया, तो इन सभी चीजों में अफगान पार्लियामेंट बिल्डिंग में भी India जो है अपनी इन्वेस्टमेंट कर रहा है। इससे क्या वहां पे स्टेबिलिटी लाई जा सके और डेवलपमेंट को फोकस किया जाए in Afghanistan. Question number eleven, which country influence in Nepal is a major concern for India? कौन सी कंट्रीज का इन्फ्लुएंस जो नेपाल में बढ़ रहा है उसका जो मेजर, ये एक मेजर चैलेंजेस है फॉर India, India के लिए। Option number A Pakistan, B China, C Bangladesh, D Sri Lanka. तो आपको पता ही है एक कंट्री है जो India के लिए सिरदर्द बना हुआ है और हर जगह जो है अपनी इन्वेस्टमेंट के माध्यम से जो है India के लिए एक चैलेंजेस पैदा कर रहा है। तो राइट आंसर क्या होगा? Option number बी जो है सही है। चाइना जो है वो देखोगे आप श्रीलंका में हम्बनटोटा पोर्ट हो गया, पाकिस्तान में जो है जो एक कनेक्टिविटी रोड्स है वो उसके माध्यम से, उसके बाद जो भूटान में इन्वेस्टमेंट करना, नेपाल में करना, तो ये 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 सारी कंट्रीज में अपनी इन्वेस्टमेंट के माध्यम से अपने रिलेशंस को बिल्ड कर रहा है और India को काउंटर करने का, सॉरी India के लिए चैलेंजेस पैदा कर रहा है। तो ये कि India को भी इस तरफ जो है अपनी Foreign policy को अगर मजबूत बनाना है तो अपने फॉरेन अपने जो नेबरिंग कंट्रीज है उनके साथ रिलेशन बिल्ड करने होंगे। तो रिलेशन कैसे बिल्ड होंगे, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट के माध्यम से ही। जैसे इन चाइना बहुत सारा लोन दे देता है कंट्रीज को, तो उसके बाद क्या होता है वो फंस जाते हैं, तो उसके बाद उनकी टेरिटरीज को अक्वायर करना स्टार्ट, ये उसकी एक एक्सपेंशन पॉलिसी है। जो growing economic and political influence Nepal में वो अपना धीरे धीरे इन्फ्लुएंस को बढ़ा रहा है। तो ये the Belt and Road Initiative and infrastructure project in Bengal Nepal are example of China जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, तो ये भी एक जो है बी आर आई, तो यहाँ जो एक रोड, ये भी एक फुटप्रिंट है किसका, चाइना का इन this region. तो question number twelve, which treaty governed the sharing of Teesta river water between India and Bangladesh? जो तीस्ता रिवर है बिटवीन India एंड बांग्लादेश, किस ट्रीटी के अकॉर्डिंग जो है जो रिवर्स का जो वाटर जो है शेयर किया जाता है India बांग्लादेश के बीच में? Option number A Indus water treaty, B Ganga water treaty, C Teesta river agreement, या डी नो फॉर्मल ट्रीटी है, या फिर अभी तक कोई ट्रीटी नहीं हुई है इस बारे में, इस रिवर के वाटर को शेयर करने के लिए। Right answer is option number D जो सही है, अभी तक कोई भी ऐसी ट्रीटी नहीं है जो तीस्ता रिवर को वाटर को डिस्प्यूट सॉरी जो वाटर को शेयर कर सके। जो neighbour have been ongoing for years but formal negotiation negotiation बहुत सारी चल रही है, बातचीत बहुत ज्यादा दिनों बहुत सालों से चल रही है, लेकिन एक फॉर्मल ट्रीटी अभी तक तीस्ता रिवर वाटर शेयरिंग के लिए नहीं फाइनलाइज हुई है। ये एक सेंसिटिव इश्यू है, ठीक, लाइवलीहुड, क्योंकि बहुत सारे लोगों का जो है इसके ऊपर लाइवलीहुड डिपेंड करता है। Question number thirteen, which regional organization include India and aims to enhance economic cooperation in Bay of Bengal region? Bay of Bengal region में कॉर्पोरेशन India की जो इकोनॉमिक कॉर्पोरेशंस को बढ़ाने के लिए कौन सा इनिशिएटिव है? Option number A SAARC, B कौन से कौन से रीजन में अब देखोगे बे ऑफ बंगाल में एशियान, या सी बिम्स्टेक, या डी बी बी I N. तो राइट आंसर क्या होगा, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है? Right answer option number C जो है सही है। बिम्स्टेक जो है एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव जो multi sectoral technical economic cooperation को सपोर्ट करती है। It include, इसमें बिम्स्टेक में कौन कौन सी कंट्रीज आती है? Bangladesh, India, Myanmar, Sri Lanka, Thailand, Nepal and Bhutan, ये सारी कंट्रीज आती हैं। ठीक, कौन कौन सी? Bangladesh, India, Myanmar, Sri Lanka, Thailand, Nepal and Bhutan, seven countries हैं बिम्स्टेक में। यहाँ पे पाकिस्तान नहीं है, आपको याद रखना सार्क में। तभी India जो अपना फोकस अब बिम्स्टेक की ओर शिफ्ट कर रहा है, क्योंकि पाकिस्तान के साथ रिलेशन, बायलैटरल रिलेशन बनाने के बाद भी और ऑर्गेनाइजेशन लेवल, जो मल्टीलेटरल ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे भी, जैसे सार्क में हो गया, तो वहाँ पे वो इतना अपने प्रेफरेंस देने के बाद भी वो हमेशा बॉर्डर पे जो है टेंस बनाए रखते हैं। तो इसके कारण जो आप India अपना फोकस धीरे धीरे शिफ्ट कर रहा है। Question number fourteen, which Indian state share a border with both Bhutan and Bangladesh? इनमें से कौन सी स्टेट जो है वो दोनों भूटान और बांग्लादेश के साथ बॉर्डर शेयर करती है? तो राइट आंसर क्या होगा? अपने ऑप्शन देखो, option number A Assam, B West Bengal, C Sikkim या डी अरुणाचल प्रदेश। इनमें से कौन सी स्टेट जो है वो भूटान और बांग्लादेश दोनों कंट्रीज के साथ अपना बॉर्डर शेयर करती है, इंडियन स्टेट जो है? Right answer is option number B जो है सही है। बांग्ला सॉरी वेस्ट बंगाल जो है वो वो भूटान एंड बांग्लादेश के साथ शेयर बॉर्डर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट देख लेते हैं। जो वेस्ट बंगाल जो है स्टडी इंपॉर्टेंट है, ये बॉर्डर शेयर करती है between both the countries. Next question number fifteen, the string of pearls strategy is associated with which country's influence in the Indian Ocean? The string of pearls strategy ये किस कंट्री के साथ एसोसिएटेड है in Indian Ocean? Option number A Pakistan, B China, C U S A या D Japan. String of pearl strategy किस कंट्री के साथ संबंधित है? Right answer is option number B जो है सही है। चाइना जो है वो क्या है? राइट आंसर है स्ट्रिंग ऑफ पियल स्ट्रेटजी। इस स्ट्रेटजी में क्या है ये देखते हैं।
The string of pearls refer to China strategic network. China का नेटवर्क है और पोर्ट्स जो बंदरगाहों का जाल है या फिर उसका बेस है इंडियन ओशन में, तो it is perceived as a challenge to India's dominance. ये India के India के लिए जो है एक चैलेंज है for security reasons. Next question number sixteen, which neighbouring country is a key partner in India's hydro power development project? इनमें से कौन सी कंट्री जो है India की क्या है, की पार्टनर है हाइड्रो पावर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में? Option number A Nepal, B Bhutan, C Sri Lanka या डी म्यांमार। तो राइट आंसर क्या होगा, कौन सा इनमें से सही है? ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही है। भूटान जो है क्या कर रही है, which neighbouring कौन सी एक की पार्टनर है किसमें, हाइड्रो पावर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में। India ने बहुत सारे इनिशिएटिव जो है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, जैसे जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को डेवलपमेंट करने के लिए इन्वेस्ट किया, including the Tala and Chukha project. ये दो प्रोजेक्ट है, इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है जो India और भूटान जो है कोलैबोरेट किए है और हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के लिए। भूटान के लिए हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो है वो एक इंपॉर्टेंट सोर्स है for revenue and contributing India needs, India की नीड्स के लिए। तो India इसलिए वहाँ पे ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहा है। एक तो India की एनर्जी नीड्स भी है, दूसरा ये हुआ India जो है अपने रिलेशंस को बिल्ड करने के लिए वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करता है अपनी नेबरिंग कंट्रीज में। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अगर वहाँ पे India नहीं इन्वेस्ट करेगा तो चाइना करेगा, तो चाइना अगर करेगा उस वो क्या होगा, India के लिए चैलेंजेस पैदा करेगा। अगर आपके बॉर्डर सिक्योर नहीं है तो फिर आपके लिए वो हमेशा आपके लिए टेंस बना रहता है और आपकी डेवलपमेंट में भी एक चैलेंजेस पैदा करता है, एक ऑब्स्टिकल पैदा करता है। Question number seventeen, the term Operation Cactus is associated with India's intervention in which countries? जो ऑपरेशन कैक्टस है ये India ने इंटरवीन किया था इन which country, किस कंट्री में ऑपरेशन कैक्टस के तहत? Option number A Maldives, B Sri Lanka, C Bangladesh, D Nepal. तो ऑपरेशन कैक्टस किस कंट्री में हुआ था? India ने किया था। Right answer option number A जो है वो सही है, मालदीव्स जो है वहां पे जो है India ऑपरेशन कैक्टस को लॉन्च किया गया था इन नाइनटीन एटी एट में। क्यों? For the operation demonstrate India's commitment to the regional stability, वहां पे रीजनल स्टेबिलिटी को लाने के लिए and it's willing to intervene in the neighbouring countries affair when necessary.
ऑपरेशन कैक्टस जो है मालदीव्स में वहां पे स्टेबिलिटी लाने के लिए जो है India ने लॉन्च किया था नाइनटीन एटी एट में। Question number eighteen, which country is part of both India's Look East policy and BIMSTEC? इनमें से कौन सी कंट्री है जो लुक ईस्ट, कौन सी लुक ईस्ट और बिम्स्टेक दोनों में है, वो एक मेंबर है। Option number A Maldives, B Myanmar, C Pakistan, D Afghanistan. तो अगर आप अपने कॉमन सेंस से भी करोगे लुक ईस्ट पॉलिसी, तो ईस्ट India किस तरह देखा आपने, ईस्ट India के ईस्ट देखो कौन सी, क्या पाकिस्तान आता है? नहीं। क्या अफगानिस्तान आता है? India के वेस्ट है। क्या मालदीव्स? मालदीव्स तो नीचे आ गया, तो म्यांमार बिल्कुल। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी जो है सही है। अगर आप आपने अगर आपको डायरेक्शन सेंस पता है तो आ, आप डायरेक्शंस की नॉलेज है तो आप इजीली इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते थे बिना किसी इंफॉर्मेशन के। तो इस तरीके के बहुत से क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे जाते हैं जो आप क्या कर सकते हैं, अपने कॉमन सेंस से, अपने गेस वर्क से आराम से उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। म्यांमार जो है क्रूशियल है for both Look East policy as well as BIMSTEC. Next question number nineteen, the Kaladan multi modal project. देखिए काला पानी जो डिस्प्यूट था वो हमने देखा। अब the Kaladan multi modal transit transport project connects India with which country? जो कालादन मल्टी प्रोजेक्ट है ये India को किस कंट्री के साथ कनेक्ट करने का काम करता है? Option number A Nepal, B Bhutan, C Bangladesh या डी म्यांमार। तो इनमें से कौन सा सही उत्तर है? ऑप्शन नंबर डी जो है सही है, म्यांमार। कालादन मल्टी प्रोजेक्ट जो है India किसके साथ कनेक्ट करने का काम करता है? म्यांमार के साथ। जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है India की, उनकी जो कनेक्टिविटी बनाना किसके साथ? म्यान के म्यांमार के साथ through sea rivers and road transport. इससे क्या होगा? कनेक्टिविटी इनहेंस होगी बिटवीन बोथ the countries. जो इसकी डिपेंडेंसी है किसकी, ट्रेड की ऑन सिलीगुड़ी कॉरिडोर, जो चिकन नेक है India की, जो यहाँ से देखो कि आप जैसे मुर्गे की गर्दन होती है पतली सी, जो India की जो सेवन सिस्टर्स हैं कंट्रीज को, सॉरी उन स्टेट्स को, तो India के वहां से देखोगे आप वहाँ पे सिक्योरिटी थ्रेट भी बहुत सारे हैं। तो वो चिकन नेक के वहाँ पे जो है बिजी रूट है वहाँ पे, उसको तो, उस रूट के एक अल्टरनेटिव एक अल्टरनेटिव होगा कौन सा, कालादन मल्टी प्रोजेक्ट है जो India और म्यांमार के बीच में जो है कनेक्टिविटी को।
Question number twenty, which river waters are shared between India and Pakistan under the Indus Water Treaty? Indus Water Treaty के अंडर इनमें से कौन सी रिवर का वाटर जो है शेयर किया जाता है? Option number A, option number A क्या है? यमुना, बी ब्रह्मपुत्रा, सी सतलुज या डी गंगे। तो इनमें से कौन सी रिवर का वाटर इंडस वाटर ट्रीटी के अंडर शेयर किया जाता है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान? तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी जो है सही है, सतलुज, क्योंकि सतलुज जो है वो क्या है, इंडस की, इंडस वाटर सिस्टम का जो है क्या एक हिस्सा है, एक, एक ट्रिब्यूटरी है इंडस की, उसी के वाटर की शेयर शेयरिंग की बात की जाएगी। तो सतलुज जो है एक one of the six river है of the Indus river system की, और जो छह रिवर है जहाँ पे रावी, ब्यास और सतलुज का राइट्स जो है India को दिया गया, और दूसरी तरफ वेस्टर्न जो रिवर्स है जिसमें इंडस, झेलम और चिनाब, वो उसको पाकिस्तान को राइट दिया गया। तो ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। I hope video आपको अच्छी लगी होगी। कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और नेक्स्ट हम इसी तरीके से indian foreign policy को कवर करने वाले हैं, जिसमें हम जो है अब आने वाले दिनों में जो है इंडिया के जो रिलेशंस है between the Central Asian countries या फिर और भी जितने भी टॉपिक्स हैं उनको हम कवर करने वाले हैं। तो thank you for watching, stay tuned with the channel for more such video.